Hello friends, Info Lap में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, National Lok Adalat की डेट आ चुकी है। इसका जो आयोजन होगा वो 14 सितंबर 2024 को होगा। दिन है सैटरडे। टाइमिंग्स की बात करें तो सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर के 4 बजे तक इसका आयोजन होगा। अब बात करते हैं फ्रेंड्स किन जगहों पर National Lok Adalat को ऑर्गेनाइज किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये Tis Hazari court, Rohini court, Rouse Avenue, Patiala House, Karkardooma court, Dwarka court और साकेत कोर्ट में इसका आयोजन होगा। फ्रेंड्स, अगर आप दिल्ली के बाहर रहते हो तो आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। ये National Lok Adalat है, इसका जो आयोजन होगा वो नेशनल स्तर पे होगा। तो आप किसी भी राज्य में रहते हैं, आप अपने नियर बाय डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाके अपने व्हीकल के पेंडिंग चालान का भुगतान कर सकते हैं lok adalat में। अब बात करते हैं National Lok Adalat से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे। तो फ्रेंड्स, इन पॉइंट्स पे ध्यान देना अगर आप National Lok Adalat में जाने का प्लान कर रहे हो। सबसे इंपॉर्टेंट बात, इकतीस पाँच दो हज़ार चौबीस, इकतीस मई 2024 से पहले के चालान का भुगतान ही आप National Lok Adalat में कर सकते हैं, जो कि 14 सितंबर 2024 को होगी। सेकंड इंपॉर्टेंट बात यह है कि अपने व्हीकल के पेंडिंग चालान का भुगतान करने के लिए आपको टोकन लेना होगा, कह सकते हैं चालान नोटिस लेना होगा। तो फ्रेंड्स, इस चालान नोटिस का जो लिंक है वो 9 सितंबर 2024 सुबह 10 बजे से ओपन होगा। साइट का लिंक जहां से आप अपना टोकन चालान नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। सो 9 सितंबर 2024 सुबह 10 बजे के बाद आप अपना चालान नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं। उस पर जो है कोर्ट नंबर भी मेंशन होता है, उसी कोर्ट में जाके आपने अपने व्हीकल के पेंडिंग चालान का भुगतान करना है। अब बात करते हैं किन डॉक्यूमेंट्स को आपको कैरी करना है National Lok Adalat जाते समय। तो अपने व्हीकल का driving licence, RC, insurance, pollution certificate, ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल साथ में एक सेट फोटोकॉपी का कैरी करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट, अपना चालान नोटिस ले जाना बिल्कुल ना भूलें। फ्रेंड्स, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि अगर आपका प्राइवेट व्हीकल है तो मैक्सिमम सात चालान आप भर सकते हैं और अगर आपका कमर्शियल व्हीकल है तो आप उसके मैक्सिमम दो चालान भर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप lok adalat में जाने का प्लान कर रहे हैं तो टाइमिंग्स जो है सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर के 4 बजे तक का है। बट मेरी आपको सलाह है कि सुबह 9:30 ही कोर्ट पहुंच जाए, क्योंकि lok adalat वाले दिन कोर्ट्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा रश होता है। Friends, I hope you like this information. इस यूजफुल इन्फॉर्मेशन को शेयर करें among your friends and family members, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को National Lok Adalat के बारे में पता लग सके और वो भी अपने पेंडिंग चालान का भुगतान कर सके। आपकी कोई भी क्वेरी है या फिर डाउट है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में भेज सकते हो। चैनल पे आप नए हैं और हमारे चैनल को आपने अब तक नहीं सब्सक्राइब किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें for all latest updates and videos. Thanks for watching Info Lap.